हाई स्वागत है आप सभी का आई हिल्टर रो में मेरा नाम है नास और मैं उमीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे, स्वस्थ होंगे मैं हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक नई पिकखार डीडिंग लेकर जिस पर हम देखेंगे कि लेडी बग्स की तरफ से आपके लिए कौन सी गाइडन्स है, कौन से मेसेजिस हैं, मैं उन्हीं सभी मेसेजिस को इस डीडिंग में चैनल करने की कोशिश करूँगे अब आपके मन में यह प्रश्ण आ सकता है कि नाज लेडी बग्स ही क्यों, यकीन मानिये, रीसेंटली ही मैंने इनके मीनिंग्स को खासकर कि स्प्रिच्वालटी में, लेडी बग्स का क्या महत्व है, उसे डिस्कवर की, और महरान थी कि इतने खूबसुरत ओर्जा जुड और मैंने कुछ लिखा भी हुआ है यहां पर मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी, लेडी बग्स यह गुड़ फॉर्च्वन की निशानी होती है, मानि कि अगर अगर आपको अपनी पिक्चर लगा सकते हैं, फोटो फ्रेम, अपने रूम में या कोई सिंबल इनका, तो वो आपके जीवन में गुड़ लग को लेकर आने में आपकी मदद करता है, दूसरा है इनोसेंस, वो वूंडिड सोल्स, इनने लगता है कि कुछ लोगों ने उनकी मासूमियत को उन से छील लिया और वो अपनी मासूमियत को तुबारा से रिस्टोर करना चाहते हैं, अपन इनसान चाहता है कि उसके जीवन में एक ऐसा शक्स हो जो उसे सचे मन से एकसेप्ट करें, उसे प्यार करें, तो उस उर्चा को अपनी जीवन में मैनिफेस्ट करने के लिए भी लेडी बक्स की जो उर्चा है उत्तम है, बहुत उत्तम है, फिर है इंपॉर्णस ओफ इनसाने में भी लेडी बक्स की जो उर्चा है वो आपकी मदद कर सकती है, डिवाइन इंटर्वेंशन जो की सरेंडर की और इशारा करता है, अगर सरेंडर करना नहीं आता, या सरेंडर करने में तकलीफ हो रही है, दिक्कत आ रही है, तो इस सूर्जा के साथ काम कीजिए, फिर है going beyond illusions, वो 10 of cups की और बढ़ना, 7 of cups को छोड़कर 10 of cups की और बढ़ना, यह उसके बारे में भी है, miracles, miracles को manifest करना, magician card की उर्जा, be here now, present moment के साथ जो ना, शुन्य की उर्जा, यहां पर हम, हमारे पस clarity है, मैं पता है कि हमारे next steps क्या होने वाले हैं, और फिर, last में है, know thyself, अपने आपको पहचानने में, यह जो ladybug spirit है यह आपकी मदद करती है, अब जैसे की हो सकता है कि आपकी मन में यह भी प्रशना है कि नाजस की उर्जा के साथ काम कैसे करना है, तो मैं अगेन आपको कहूंगी को आपको पिक्चर प्रिंट करवा सकते हैं, अपने बैग में र किसी भी उर्जा के साथ काम कर सकते हैं, तो आप ट्रॉ कर सकते हैं, इसके बारे में सोच सकते हैं, मेडिक्टेट कर सकते हैं, यह दिमाग में इनकी उर्जा को लेकर और यह फोन में वाल पर लगा सकते हैं, बहुत सारी तरीके हैं, तो कोई भी तरीका जो आपकी मन को ठीक लगे आप उसके साथ वही तरीका अपना कर इस सूर्जा के साथ काम कर सकते हैं, ठीक है? तो यह कुछ information देनी ज़रूरी थी, और मैं चाम्स का इस्तिमाल करने वाली हूँ, मेरा miniature tarot deck, बहुत समय से मैं इसका इस्तिमाल नहीं किया, तो मैंने सुचा क्यों नहीं इसका इस्तिमाल करूँ, और साथी साथ कुछ letters है मेरे पास, कुछ words को भी मैं चानल करने की कोशिश करूँगी, तो यह information मैंने आपको देदी है, आपका मन चाहे पूरी reading देख लीजिए, आपका मन चाहे आप एक option, याद रखिए हमेशा आपके पास free will है, और हर message आपके साथ resonate हो, उसे ही सविकार करना है, यह भी ठीक नहीं है, जो अच्छा लगे message ग्यान की बात हो, उसे भी आप accept कर सकते हैं, भले ही फुर्व आपके साथ resonate ना हो, ठीक है, तो यह यह कुछ information है मेरी जान, और अब मैं इस reading को आरांब करूँगी, मासर रस्वती का नाम लेकर, जै हो, मंगल हो, option 1 के जान, हाई option 1 स्वागत है, आपका आपके reading में तो जिन्होंने भी let go ladybug को चूज़ किया है, देखते हैं कि आपके लिए कौन से messages है, ladybug की तरफ से, मैं पहले पुरा लूँगी, charms को, tarot cards को और letters को, फिर ही मैं आपको, आपके messages तूँगी, ठीक है, thank you very much, आपके लिए लिए से इधंसे रख लेते हैं, thank you, option 1, very nice, see, यह चार्म मेरा दिन बना देता है, मतलब, जब मैं खुद के लिए करती हूँ, आँखे बंद करे चार्म लेती हूँ हमेशा ही, जब भी मैं रीडिंग्स पी करती हूँ और खुद के लिए भी, लेकिन जब भी यह चार्म मेरी रीडिंग मेरा तो मतलब दिन बन जाता है, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आपके लिए भी, thank you very much, you are ready, very interesting, ऐसी ओर्चा हमें चाहिए, यहां पर कुछ लेटर भी निकले हैं, Z and E, interesting, अभी मैं आपके लिए कुछ कार्ट पी लूँगी, thank you very much, option 1, thank you, thank you, यह कार्ट साने चाहते हैं, तो मैं सारे ही लूँगी, king of cups, the hanged man, see, यह बहुत अच्छा combination है, king of cups और hanged man, यह उर्जा तब हमें चाहिए, जब हमें कोई बहुत बड़ा decision लेना होता है, जब हमें होता है कि हाँ, मुझे थोड़ा सोच विचार करने की जरूरत है, मैं यहां पर जल्दबाज ही नहीं कर सकता, तो यहां पर यह combination बहुत उंदा, seven of pentacles, patience के बारे में, knight of swords, बिल्कुल ही extreme energies हैं यह तो, इससे sabr नहीं होता, यह कर ही नहीं सकता sabr, two of swords, king of swords, बहुत सारी swords energy है यहां पर, वाव, wheel of fortune, very interesting, let us see, thank you very much, thank you, oops, बहुत सारी, X, H, M, S, S, E, V, B, A, W, N, C, U, another C, D, another N, another S, and O, option one, very interesting, let go, सबसे पहले तो इसी के बारे में बात करते हैं, let go, आपने अक्सर इसके बारे में message सुना होगा, अगर आप टेलो रीडिंग्स देखते हैं, तो आपसे अक्सर कहा गया होगा, कि let go, लेकिन फिर भी आपने इसी message को अगर चुना हैं, तो इसका reason मैं बता देती हूँ यह हैं, क्योंकि आपने अभी तक उस चीज़ को let go नहीं किया हैं, जिसकी spirit आपको बार बार संकेत दे रही हैं, कि मेरे बच्चे इसे let go कर दे, इसलिए आपने इसी message को दुबारा चूस किया हैं, कोई भी message जब हैं, बार बार repeat होता है, मालने जिए angel numbers हैं, feathers हैं, words हैं, कुछ भी कह लीजिए, अगर एक message बार बार repeat हो रहा हैं, तो वह उस समय की पुकार है, वह उस समय की जरूरत है, तो यहां पर मैं definitely आपको पहला message यही दूंगी, कि दुबारा से न, सोच विचार कीजिए, जो कि यहां पर king of cups और hanged man की उर्जा भी, यह stuck energy नहीं है, यही जो card है न, hanged man का, यह हमेशा stuck हो, यह बुरी energy हो, यह जरूरी नहीं, कभी-कभी हमें यह विश्राम चाहिए, हमें यह break चाहिए, क्यूंकि हमें सोच विचार करना है, तो मेरे ख्याल से, क्यूंकि आपने, अभी तक आप समझ नहीं पाए हैं, कि किस चीज़ को let go करना है, और वो भागा दोड़ी की वज़ा से हुआ है, या फिर आप एकांत की उर्जा से नहीं जुड रहें, उसकी वज़ा से हुआ हैं, जो भी रीजन है, स्पिरिट का आपकी तरफ से पहला संदेश है, कि for God's sake, इसे अब समझो, यह आपके समय की पुकार है, उसकी जरूरत है, आपको अब इस चीज़ को let go करना ही होगा, और let go करने के लिए, पहले समझना होगा कि let go करना किस चीज़ को है, आपको अपनी दिक्कत का जादा अंदाजा हो सकता है, मैं आपको कुछ triggers बता सकती हूँ इस reading में, लेकिन उन triggers की पूरे picture को समेट कर आपको देखना है, कि अच्छा, इस इस चीज़ को let go करना है, ठीक है, तो उसी को ध्यान में रखकर इस reading को देखिएगा, सबसे पहले तो यहां पर ना, दो butterflies हैं, अगर आप देख पा रहे हैं इस corner पर, एक है यह butterfly और यह दोनों ही पूरी तरह से खिली हुई butterflies, एक होती है, जो भी कुपकोन की वह भी butterfly बन रही है, लेकिन यह बन चुकी है, तो यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है, कि जैसे किसी की चेतना का विकास हो चुका है, knowledge है, समझ है, forgiveness करने की भी शमता है, प्यार करने की ताकत है, गिरे हैं तो उठने की शमता है, चेतना का पूरा विकास है माने की, तो यहां पर ना, आपके पास possibilities बहुत हैं, Ladybugs का जो पहला message है आपके लिए, कि आपके क्यूंकि आपकी चेतना का विकास है, तो उसकी वज़ा से possibilities बहुत हैं, आपके तरक्की की, आपके transformation की, कुछ दिक्कते जो हैं आपके जीवन में, उसे आप बहुत आसानी से, उस पर विज़े हासल कर सकते हैं, यह भी message है कुछ लोगों के लिए, तो यहां पर Scorpio की उर्चा है transformation के बारे में, इसको resist मत कीजिए, अगर हमको कौन में है ना, और हम आवे हमें spirit कह रहे हैं कि अब तुमारा butterfly बनने का समय आ गया है, तुम बन जाओ, लेकिन हम उसे resist करते हैं, तो फिर वो blockages को create करती है, आपकी यह transformation हो चुकी है, इसे महसूस कीजिए, new beginning आ रही है, transformation हो रही है, यह भी message सुना होगा आपने, फिर आपकी मन में यह भी हो सकता है, कि यह कब आएगी, new beginning आती कब है, transformation होती कब है, मेरी जान हो गई है, transformation हो गई है, transformation की साथ-साथ new beginning भी आ गई है, बस उसे अभी महसूस करना है कि हाँ, यह पतलाव आ चुका है, यह बहुत subtle change हो सकता है, इसी वज़र शायद आपको वो समझ में नहीं आया लेकि यह transformation हो चुकी है, अब उस भाव को shift करना है कि हाँ, मैं इसे अब accept करता हूँ, acceptance में आना है, ठीक है, यहाँ पर यह seven of pentacle भी है, जो कि मुझे कहता है कि धैर्य, धैर्य के साथ काम कीजिए, और अगर धैर्य करना आपके लिए मुश्किल होता है, तो यह dolphin spirit जो आपसे कह रहे हैं, dolphin होती है, बहुती fun energy, चीज़ों को जादा गंभीर नहीं लेना, light लेना, कोई बात नहीं, हो गया सो, हो गया तो क्यों होगा, जवर में आगे बड़ा हो, वैसा attitude, तो यह जो धैर्य की उर्जा है, अगर इसके साथ आपको काम करना है, तो dolphin spirit का भी आपके जीए, वो उर्जा भी आपके लिए अच्छी रहेगी, इनफॉमेशन के लिए, यह love partner हो सकता है, again, क्युकि यहाँ पर love का भी हमारे पास charm निकला है, तो यह love partner हो सकता है, नया हो सकता है, यह पर pass से, कोई अतीत से वापस आने की कोशिश कर रहा है, तो यहाँ पर कुछ messages हो सकते हैं, करियर में भी कोई फोन कॉल आ सकती है आपको मैनिफेस्ट कर सकते हो नई जॉब को ठीक है तो उसके लिए भी आपको तियार रहना है सी यह स्प्रिंग है यहां पर बहुत ही फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में यहां फ्लेक्सिबल होना अगर आप आपकी बाड़ी जो है वो काफी स्टिफ है आप जल्दी बैट नहीं पाते हैं बैट जाए तो आप उठ नहीं पाते हैं जल्दी आपके जॉइन्ट में से आवाजे आती हैं तो यहां पर मुझे यह भी मैसेज मिल रहा है आपको थोड़ा सा अपनी बाड़ी को मसाज करने की जरूरत है आपकी बाड़ी में फ्लेक्सिबिलिटी के कम है और उसके वजह से वो stuck energy वो दबी पड़ी है और उसके वजह से वो pain बाड़ी को manifest कर रही है तो make sure कि आप अपने बाड़ी को खास करके आप शर्सों के तील से मालिश करते है् क्योंकि यह पर सूरज की उर्जा है क्योंकि से कुछ सूरज की सूरसों की और से मालिश करते हैं तो वो भी आप वे बहुत अच्छी रहेगी ठीक है यहां पर X की उर्जा है देखे इसके पर मैंने X लिखा था लेकिन ये X मिट रहा है तो कुछ लोगों के लिए ये जो लेट गो करना है ना तो ये शायद X हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है कि अगर आप उसी ग्रज में जी रहें कि इस शक्स ने मुझे दर्द दिया मैंसे माफ नहीं करूँगा तो कुछ लोगों के लिए इस इंटेंशन को इस ग्रज को लेट को करना है तो यहां पर X की भी भूमिका है कुछ लोगों के लिए यहां पर October का महीना आप में से कुछ लोगों के लिए सिगनिफिकेंट रहा सकता है यहां पर हैलोवीन की उर्जा है पंकिन की उर्जा तो October 10 महीना कुछ लोगों के लिए यह X का ब्रेक अप हुआ है वो शायद 2020 October में हुआ है या फिर यह जो शक्स है यह इस साल के जो October का महीना है कि आप में दोबारा वापस हा सकता है आपके जीवन में ठीक है यहां पर शुर्प्राइज की उर्जा है यह बच्चा वो जैसे हूँ बच्चा किसी को बच्चा बच्चा को तो वैसी उर्जा है से यहां पर आपको acceptance के साथ बहुत काम करना पड़ेगा मेरी जान यह message in a bottle में भी you are ready तो यहां पर आपको acceptance के साथ बहुत काम करना पड़ेगा क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप ना receive नहीं कर पाते हो आप हैं givers दो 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 बस प्यार दे दो किसी को care करनी है तो वो दे दो अपने आपको drain कर लोगी और आप giver है लेकिन जब आपका receive करने का समय आता है आप ऐसे हो जाते हैं ऐसे क्यों हो जाते हो आप भी deserve करते हो प्यार को आप भी खुशियों को blessings को manifest करने के अगर आपके अंदर जा है ना तो उसे resist क्यों करना वो change अगर आ रहा है वो खुशिय आ रही है तो फिर ऐसा क्यों कर लेना ऐसा करो ऐसे स्वागत करो अपने हाथों को उस खुशियों से भरो तो यहां पर आपको receive करने में मुझे लगता है दिकत होती है option 1 तो receive करने के लिए आपको affirmations पोल नहीं होंगी क्योंकि यह दिमाग की एक blockage होता है जहां पर हमें कैसी धारना बना लेते हैं कि मैं कुछ भी deserve नहीं करता है मैं कुछ भी मुझे कुछ खुशी मिले मैं ऐसा मैंने ऐसा कोई कारणावा नहीं किया मतलब खुद को guilt से भर लेना खुद को एक अभिशाप समझना अगर ऐसी धारना में हो फुकार से को से पंद करो affirmations का use करो जिसमें आप यह बोल रहे हैं कि हाँ मैं भी deserve करता हूँ मैं accept करता हूँ इन abundance को इन खुशियों को और मैं इनका स्वाकत करता हूँ ऐसी अगर बाते आप डेली बोलेंगे अपने आप से तो जो blockage है आपके subconscious में वो बदलेगा उसमें paradigm shift आएगा ठीक है तो you are ready आप तेयार है खुशियों के लिए बस इसके उपर आप विश्वास कीजिए अब विश्वास करना भी बहुत जरूरी है अगर आप विश्वास नहीं करेंगे तो वो चीज मैनिफेस नहीं होगी ठीक है यहां पर ना जैसे candy की भी उर्जा है तो मुझे एक्तम से वो सीन दिखा रहे जैसे कोई बच्चा हो ना candy store में वो कितना excited होता है दोबारा से नहीं अपने जीवन में वैसी ही चंचलता को भरने के कोशिश कीजिए जीवन को इतना कठोर मत लिजिए मेरी जान इतना मत कठोर हो यह कि हाँ चीसे हो गई अब चीसे ठीक नहीं हो सकती ऐसा नहीं है चीसे हो सकती है ठीक, अगर हम उने करना चाहें, दुबारा से अपने जीवन में वो excitement को भरने के कोशिश कीजिए, यह जो king of swords है, और यह two of swords की उर्जा है, king of swords होता है कि यह rule है, मेरा मैं नहीं बदलने वाला, मतलब जो मैंने कहा दिया, पत्थर की लखीर, लेकिन जीवन ऐसे नहीं चलता, जीवन में हमें flexible होना होता है, जीवन में हमें कुछ compromises भी करने होते हैं, कभी हर बार compromise गलत हो, यह भी ज़रूरी नहीं है, जहांपर हमारे आतम समान की बात हो, तो वह तो compromise नहीं करना, लेकिन कभी कभी हमें family में adjust करना पड़ता है, किसी नई शक्स के साथ अज़र्स करना पड़ता है, तो compromise करना भी ज़रूरी है, तो यहां पर यह कार्ड मुझे यह ही कह रहा है, कि अगर आप अगें बहुत rigid हैं, अपनी सोच को लेकर, अपनी फिलासफी को लेकर, थोड़ा सा उसमें आपको थोड़ा सा मुलायम होने की जरुरत है, यहां पर, I hope कि आप मेरी बात को समझ रहे हैं, जिसकी तरफ मैंने इशारा किया, उसे पता है कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ, यह two of souls ना, इसी वज़ा से उत्पन हो रहा है, क्यूंकि आपके अंदर वो मुलायम ना, वो मखपली सा जो आपका अंदाज था, जो पहले था, लेकिन कुछ experiences आए, मन को कठोर कर दिया, वो मखपली सा अंदाज आपका अपनी personality में दुबारा भरना है, उसी के साथ यह blockages भी जो है, वो आपके खतम हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर rest and repair, meditation की उर्जा है, meditation का मैं संदेश, अकसर देती हूँ लोगों को, तो make sure कि आप भी meditation करें, यहाँ पर यह magic doll है, grey, तो यह हमें perspective को change करने के बारे में संकेट देती है, कि एक ही तरह की धारना को लेकर, इस तरफ से अगर नजारे को देख रहे हैं, तो अब इस तरफ से देखने का, तो यहाँ पर perspective, shift in perspective जो change होता है, यह magic doll उसके बारे में संकेट देती है, ठीक है, तो अगर ऐसा भी कुछ करने की जरूरत है आपको, तो वो भी करना है, यहाँ पर number 3 है, देखिए, number 3 जो होता है, number 3 होता है roots के बारे में, number 3 होता है हमारी बन्याद के बारे में, हमारी stability के बारे में, हमारी intentions क्या है, जीवन को लेकर, हमारे कौन सी legacy को create करना चाहते हैं, यह destiny के बारे में भी है, by the way, संचा में अक्सर कहती हूँ, यह destiny life purpose को लेकर आता है, तो आप मैंसे कुछ लोग ready है, actual में, अपनी life purpose को discover करने के लिए, लेकिन again receive शब्द, आपके लिए बहुत significant है, क्योंकि आपको receive करना नहीं आता, जहां पर receive करने की बारी आती है, आपको लगता है कि नहीं, आप deserve नहीं करते, यह बहुत ही बुरी मान सकता है, आप भी खुशियों को deserve करते हैं, प्यार को deserve करते हैं, उसे receive करने के लिए ready रही है, ठीक है, तो number 3 भी यहाँ पर कुछ लोगों के लिए, यह life purpose की awakening हो सकती है, तो यार रही उस information के लिए, page of wands की उर्चा, inspiration, inspiration का एक ऐसा जोंका, जहां पर आप, जरूरी नहीं कि आपके पास manzil हो, बस आपको बता है कि मुझे काम करना है, कुछ ना कुछ तो होई ही जाएगा, तो यहां पर कर्म है, बिना किसी डर के, कि मुझे किस manzil की तरफ बढ़ना है, वो नहीं है, सीखना है बस मुझे, तो यह page of wands उसकी तरफ इशारा करता है, यह mandala, कोई भी प्रस्तिती हो, लेकिन उस प्रस्तिती में भी कोई खुशी को ढूंड लेना, positive सोच को ढूंडना, यह उसके बारे में है, यहां पर नमबर पांच, और नमबर, यह है नाइन नाइन अफ सोल्स, नाइन अफ सोल्स हमारी anxiety attacks, फिकर के बारे में हमें जानकारी देता है, और पांच नमबर है बतलाव, तो यहां पर spirit आपको यहीं कह रही है, कि अब आपको anxiety में जीने की ना जरूरत नहीं है, अब आप भी खुशियों का accept ही, जैसी यह पूरा pile ना accept नहीं कर पा रहा, ऐसा क्यूं है, ऐसा क्यूं हो गया आप, आपको ऐसा क्यूं लगता है, कि आप खुशियों का deserve नहीं करते, यह प्रशन अपने आप से पूछिए, यह बहुत बड़ा प्रशन है, इसको lightly मत लेजिए, ऐसे कम भी प्रशन करना समय समय पर, हम सभी के लिए बहुत जरूरी होता है, क्यूंकि जारातरा अंसर्स तो, ऐसे ही प्रशनों से हमें मिल जाते हैं, हमारी प्रशनों से सॉल्व हो सकती है, तो आप अपने आप से पूछिए, कि आपको ऐसा क्यों लगता है, कि आप खुशियों को डिजर्व नहीं करते, आप abundance को डिजर्व नहीं करते, true love को डिजर्व नहीं करते, कौन सी ऐसी गलतियां होगी, तो क्या होगा, अगर गलति हुई भी है तो, गलतियां तो सभी से होती है, होती है कि नहीं होती, चाहे आप spiritual हैं, चाहे आप नहीं हैं, गलतियां सभी से होती हैं, लेकिन उसकी वज़े से खुद को guilt से भर लेना, embarrassment से भर लेना, यह मेरे ख्याल से सबसे बड़ी गलती है तो ऐसा मत कीजिए यह बदलाफ आ रहा है जो आप से कह रहा है कि फिक्र में नहीं जीना मेरी बच्चे अब आपको रोशनी में जीना है अब आपको वो इंग्जाइटी का जुत वार है घर का विध्यान रखते हैं रिष्टनातों का विध्यान रखते हैं माइंड बाड़ी स्पिरिट में बैलन्स तो यह उसी के बारे में है यह बेबी आवल जो है मुझे एक तम से नौ सिख्यों वाली उर्जा है बहुत ही नईव उर्जा नहीं होती जहां पर वो हमें मारे पास experience नहीं होता लेकिन हमें पता है कि हां मुझे कुछ करना है क्या करना है वो शायद आपको ना पता हो क्यों कि अभी तक आपने अपना लाइफ परपरस डिस्कवर नहीं किया है लेकिन कि हां मुझे कुछ करना है ये भी अपने आप में बड़ी बात है कि मुझे कुछ करना है तो ये बेबी आवल सीखने के लिए रदी है knowledge के लिए, wisdom के लिए रदी है Hierophant की उर्जा आप में से कुछ लगों के लिए ये शादी में जो दिक्कत है अगर आपके शादी में क्योंकि ये 7 पेंटिकल के पास था यहां पर बारात की उर्जा है मैं सच कह रहे हूँ कि जब आपकी शादी ऐसा तो है ने कि आपकी शादी होगी नहीं मतलब आपके पक्का पक्का शादी होगी वो सिर्फ इसकी वज़ा से है कि यहां पर divine time का खेल है लेकिन मैं ये message देने की कोशिश कर रही हूँ कि जब आपकी शादी होगी वो इतनी धूम धाम से होगी ना मतलब कि आपकी वो सारे गिले शिक्वे कि हाँ इतनी देर होगी मेरी शादी में वो सारे गिले शिक्वे ना इश्वर आपके दूर कर देगा तो यहां पर आश्वासन भी है, उन लोगों के लिए, जो उनके शादी में दिक्कत आ रही है, आपके शादी होगी, बहुत ही खुबसूरा तरीके से होगी, यहां पर कि आने वाले जो 7 months है, इस समय के दरान आपके जो शादी है, वो फिक्स हो सकती है, कुछ लोगों की हो भी सकती है, ठीक है, यहां पर 7 months का time period है, इसके साथ साथ यहां पर है यह five of pentacles, और यहां पर है यह अवन गलव्स, जो कि हमें कहते हैं सुरक्षा, यह heat से बचाते हैं ना, हमें oven से कुछ निकालना हो, तो मारे हाथ ना जल जाएं, तो हम इसका इस्तिमाल करते हैं, और यहां पर क्या है lack mentality, यह भी कहती है, कि मुझे lag, अगर हमें abundance को चाहिए, तो हमें इस mentality से बचना होगा, क्योंकि सबसे बड़ी बाधा, किसी भी abundance को manifest करने में यही होती है, तो यहां पर सुरक्षा, सुरक्षा को देखिए, solutions को देखिए, यहां पर थोड़ी सा एहतियात भरतने की भी जरूरत है आपको अपने जीवन मे खास करके money को ले कर, क्योंकि यह money का कार है, तो money के around आपके जो भी doubt है, फिक्र है, देखिए, कहीं न कहीं वो blockages को तो नहीं, आपका जो money के साथ relationship है, कहीं उसको तो नहीं खराब कर रहा, अगर है, तो आपको थोड़ा सा उसके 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 उपर ध्यान देने की जरूरत ह ठीक है, थोड़ा सा एहतियात परतने की जरूरत है, यहां पर यह black stone भी है, इसके उपर कुछ लिखा हुआ था, लेकिन मिट किया, तो आप मेंसे कुछ लोगों ने healing कर ली है, यह भी आशवासन में आपको देदू, कुछ दाग थे, कुछ कहानी थी, जो trouble कर रही थी आपक लेकिन आपने उसे मिटा दिया, आपने उसके healing कर ली, तो बहुत-बहुत मुबारक हो, देखें, यह कितना सुंदर message जो आपसे कह रहा है, कि हाँ आपने कर दिखाया, आपने कर दिखाया, मतलब अगर आप यह कर सकते हो, तो बाकी की चीज़े भी तो कर ही सकते हो, कर सकते हो कि नहीं कर सकते, तो यह उसका आशवासन है आपके लिए, अंत में है मारे पास यह बहुत ही खूबसरत wheel of fortune, जो कि मेरे लिए हमेशा एक साल की उर्जा होता है, जब भी आप इस reading को देख रहे हैं, हलांकि मैं January के last के दिन चल रहे हैं, 2020 के, जब मैं से record कर रही हूँ, ल कैसा महसूस करना चाहते हैं, emotionally कैसा, career में कैसा, love life कैसी, उसकी ना एक picture set कीजिए, पूरी एक picture set कीजिए, और फिर देखिए, उसके प्राप्त करने के लिए, उसको पूरा करने के लिए, आप कौन से actions को ले सकते हैं, तो वो पूरे actions को लेना शुरू कीजिए, और मैं यगी यगीन से कह सकते हूं, आप उन खुषियों को मैनिफेस्स कर सकते हैं, वो जो चक्र है वो आपके हक में घूमेगा, अगर आप action भी लेते हैं, अपने उन सपनों को पूरा करने के लिए, तो यह बहुत खुबसूरत omen है, जिरों भी पालवान को चूस किया है, बहुत बड इमेज के साथ काम करना है, या तो आप ग्राफिक डिजाइनर बनना चाहते हैं, या फिर आप डिफरेंट शेप्स के साथ, या तो मैतमेटरिशन बनना चाहते हैं, कुछ है यहां पर, स्क्वेर, रिक्टेंगलर, यहां जिसे शेप्स मुझे बहुत समझ में आरी हैं, तो कुछ ना कुछ ग्राफिक डिजाइन करना, तो यहां पर अगर आप ऐसे कोई करियर चूज करना चाहते हैं, तो कुछ लोगों के लिए कानफरमेशन है, कि हाँ आप कर सकते हैं, ठीक है, आप में से कुछ लोगों को अपनी एडियों का, अपनी पैरों का ध्यान रखने की जरूरत है, जैसे यहां पर मुझे किसी के ऐसा समझ मेरा है कि अपनी पैरों का ध्यान नहीं रखता या तो आपका इन जो आपके शूज है या तो पुछ सही साइस के नहीं है, या फिर उसमें कुछ दिक्कत है और उसके आपके पैरों की जो हडिया है, जो मसल्स हैं, किसी चीज के बैन करना, किसी चीज को रोक देना, तो इसका लिटरल मीनिंग में नहीं ले रही हूं कि बैन कर देना, मतलब यहां पर मीनिंग ले रही हूं कि स्टॉप कर देना, किसी चीज को स्टॉप करने की जरूरत है, यह कोई एक्सेसिव बहेवियर हो सकता है, कोई ब ब्लॉक करने के ज़रूरत है, ठीक है, आप में से कुछ लोगों को CNIB, मैं CNIB के साथ काम किया है, हलांकि वो Canada-based अंधे लोगों के लिए अर्गनाज़ेशन है, मैं उनके साथ ही पहले काम करती थी, तो एक तमसे मुझे CNIB समझ में आया, कुछ लोगों के लिए ये डिनेशन हैं उन लोगों के लिए जो की अंधे लोगों के लिए काम करते हैं, ऐसी NGO के साथ चुड़ना, तो ऐसी NGO में अगर आप डिनेशन करेंगे, तो भी आपका कुछ कर्मा क्लियर कर सकती है, तो मैं यहां पर आपको उसका भी रिकमेंट करूँगी कि आप वह भी कीचिये, आप में से कुछ लोग या तो यूएस जाना चाहते हैं, या वहां पर सेटल होना चाहते हैं, मुझे उसमें बिग बिग येस लग रही है, मैं यूएस का इसलिए कह रही हूँ कि मुझे यूएस से ही समझ में आ रहा है, तो जो लोग भी वहां पर सेटल होना चाहते हैं, मुझे वहां पर बिग येस लग रही है, अगर आप ये प्रोसेस शुरू करते हैं, तो इसलिए आपका जो वीजा है वो एप्रूव हो जाएगा, तो ये लेडी बग की तरफ से ये भी मैसेज हैं, आप मैंसे कुछ लगों को जूम इन, कुछ लगों को जूम आउट, मैं इसको इस अंदाज में इसलिए कह रही है क्योंकि ये भी आपको ट्रिगर करेगा, जूम इन, जूम आउट, तो यहां पर देखिए कि किस चीज़ को बहुत ही महीन उसको देखने की जरूरत है, आप मेंसे कुछ लगों के लिए डॉग मैनिफेस्ट होना चाहता है, एक डॉग है जो आपके जीवन मैनिफेस्ट होना चाहता है, अगर आप सोच रहे हैं कि आप कोई पैट लें, तो यहां पर मुझे डॉग मैनिफेस्ट होता हो नजर आ रहा है, यहां पर लेक्टर जी पर भी मेरी नजर गई तो कुछ लोगों के लिए यह बेबी गर्ल की उर्जा है क्योंकि यहां पर crown भी है princess तो आप में से कुछ लोगों के लिए जो pregnancy है अगर अगर अब pregnant हैं तो बेबी गर्ल मुझे आपके जीवर में आती हुई नजर आ रही है मा लक्षमी की उर्जा आवल की भी बेबी आवल की भी तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको तो यह यह कुछ messages है मेरी जान I hope कि मेरी सारे cover किये है messages number 5, number 1 भी यहां पर new beginning के बारे में बगलाव आएगा तो new beginning आएगी उसी के बारे में संकेट दे रहा है जिन लोगों का भी court case चल रहा है उनके victory है यहां पर यह divorce case है या जो भी है उसमें आपकी victory है inheritance case भी हो सकता है तो मुझे जीत आपकी नजर आ रही है यहां पर ठीक है तो यह है option 1 के लिए reading I hope कि आपको इससे कुछ guidance मिली हो मुझे बहुत अच्छा लगा इस reading को करके मुझे अब जरूर बताएगा कि आपको यह पूरा style कैसे लगा अगर चाहते हैं कि मैं और ऐसी reading बनाओ तो उसके लिए भी आप मुझे feedback दे सकते हैं और यह मैं इस reading को खत्म करूंगी और मैं बहुत चल मिलूँगी आपके नेक्स reading में और अप मैं चलती हो option 2 के लिए हा option 2 स्वागत है आपके आपके reading में तो जिन्हों ने भी regrow ladybug को छूज किया है देखते हैं कि आपके लिए कौन से messages है पहले में सारा कुछ लूँगी फिर ही मैं आपको डिटेल में बताऊंगी thank you very much पहले ने रख लेते हैं thank you very much definitely यहाँ पर new love की उर्जा है पहला message new love यहाँ पर wheel of fortune new love और वो cupid arrows किसी के लिए बहुत strong message है और यह बहुत जल्द भी manifest होने वाला है कुछ लगों के लिए यह वैलेंटाइन पर ही manifest हो सकता है congratulations अगर आप चाहते हैं true love को manifest करना तो मुझे यहाँ पर बही manifest होता हुआ नजर आ रहा है thank you thank you very much oh nice this pile की बहुत ही heal यह heal हो चुका है जैसे I don't know मजी ऐसा क्यों हो जैसे बहुत ही healing Mother Earth जैसे Gaia वाली उर्जा है this pile की जैसे आपने बहुत काम किया है already very nice thank you थोड़े से काथ आपके लिए thank you very much thank you option 2 thank you alright thank you four of cups offers offers four of pentacles 4 number marriage की बारे में होता है foundations की बारे में होता है twin flame soulmate archangel michael का number opportunities का आपके जीवन में आना subconscious blocks भी होते हैं यह number उसके बारे में भी बात करते हैं तो हम सभी के बारे में देखेंगे six of pentacles seriously यह relationship के बारे में है इसमें बहुत strong message है pile 2 के लिए relationship knight of pentacles see सच मानिये मैंने सोचा नहीं था कि मैं इस अंदाज में काथ रखूंगी लेकिन सम्हाल मैंने यह ऐसे कास रखेंगे यहोँ मैं प्रहान हूँ यह था रखूंगे लग है यह वैसे रखेंगे हुए भी जिसे Steps Home वो C.D. हो जैसे छिये थोड़े से आपकी लेटर्स भी जिख लेटेते हैं thank you thank you very much s m u k a another k q h g x l and j sabse pahla message bhoat strongly jinnke bhi ishtadev shiv shankar jinnke bhi shiv joh isht bhoat woh bhoat strongly aarehe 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 jinnke bhi पिछले कुछ दिनों में कि डर उत्पन हुआ है किसी बात को लेकर तो वह शिवजी की उर्जा कह रही है कि आप सुरक्षित है आपको डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है वह है आपके साथ उनकी उर्जा है यह आप उनकी अराधना करते हैं शायद या फिर आपके इश् दिनेटली न्यू लव मुझे लगता नजर आ रहा है यह वह पायल भी है जिसने बहुत सारी हीलिंग की हुई है अलरडी यह बहुत मदर अर्थ गाया वाली उर्जा है इस पायल में तो मुझे लगता है कि आपका स्वभाव सुधरा है उसके लिए भी आपकी तारीफ की ज अभी संबब हुई है क्योंकि खुद को माफ कर दिया है जो खुद से आप से गलतिया हुई है खास करके उन लोगों के लिए यह मैसेज है जिन्होंने कुछ गुस्ताखियां अपने ऐसी की हैं जिसके वज़े से आपके माता-पिता को तकलीफ पहुँची है तो यहाँ पर वो गिल्ट जो था आपने उसके उपर काम किया और आपने खुद को माफ किया तो यहाँ पर बहुत बड़ी एप्रिसियेशन जैसे वो मुझे यह से स्पिरिट ना तालिया मारती हुई समझ में आ रही है तो गॉड ब्लेस यू बहुत अच्छी बात है आपके लिए लिखा हुआ है Elizabeth 2nd और इसके उपर Sun लिखा हुआ है 1962 तो आप में से कुछ लोगों के लिए इंफरमेशन 1962 यह Sun या फिर इस नंबर को अगर आप जोड़ेंगे तो उसका जो भी अंक बनता है वो कोई Angel नंबर को को मैसिज हो सकता है उसे आप गूगल कर सकते है ठीक है तो य यह इतना strongly आ रहा है इस पायल में कोई बहुत ही romantic है वो खत लिख रहा है वो text messages नहीं वो लिखने में believe करता है अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में कुछ लगों के लिए यह book हो सकती है to be honest self love के बारे में या love के बारे में या love के बारे में या कोई love के लिखना चाहते है कुछ लोगों के लिए यह वो भी हो सकती है लेकिन यह बहुत romantic उर्जा है heart chakra heart centered people लग रहे है मुझे पायल टू बाले तो बहुत यहाँ पर मुझे तारीफ नजर आ रही है थूभी आने साब के लिए जैसा मैंने पहले कहा यह subconscious block के बारे में भी हो सकता है और यह मुझे आपके बच्पन से आता हुआ नजर आ रहा है क्योंकि यहाँ पर शुन्य की भी उर्जा है वो शुन्य की उर्जा मासूमित की उर्जा जब कहानी नहीं होती वो बच्पन ही होता है हमारा जब हमारे पा सबस्क्ता है पाँ बच्पन से है स्पैसिफिकली कहूं तो साथ से दस साल की आपकी उमर रही है इस समय के दुरहन कुछ हुआ है कुछ लोगों के साथ तो कुई ऐसी मेंपरी है जिसे अभी थोड़ा सा मरहम लगाने की जरूरत है तो कुछ लोगों के लिए यह मैसेज की ह अभी भी थोड़ी healing बाकी है कुछ लोगों के लिए इस soulmate की उर्जा है क्योंकि यह बहुत इनोसेंट उर्जा six of cups की उर्जा मेरे लिए soulmate की उर्जा हो जाती है तो definitely हाँ पर कुछ लोग soulmate को manifest कर रहे हैं यहाँ पर यह जो hammer है यह कहता है कि समय को व्यर्थ मत करो अब और सोच विचार में समय को व्यर्थ मत करो लोहा गरम है हथोड़ा मार दो अब action का समय है अभी हमें समय को व्यर्थ नहीं करना तो यह उसके बारे में है यह हमें इस चीज के बारे में भी जानकारी देता है कि आपके पास हिम्मत है, आपके पास हिम्मत है कुछ कर दिखाने की, क्योंकि यह थोड़ा उठाना और एक्षन लेना, यह हिम्मत का काम है, तो अपनी कावलियत पर शक नहीं करना है आपको, ठीक है? यहाँ पर अगेन लेटर है, यहाँ पर संदेश है कुछ लोगों के लिए, यह वैलन्टाइम्स आपका ना कुछ ना कुछ है, जो खास करके सिंगल्स है, अगर अलड़ी रिलेशन्शिप में हो, आपका रिष्टा और मजबूत होगा, आप और जादा abundance, prosperity को अपने रिष्टे में भरेंगे, और जादा grow करेंगे अपने person के साथ, यह बहुत healing, बहुत पवित्र उर्जा है इसमाइल की, यहाँ पर six of pentacle, यह हमें family relationship, soulmate relationship, घर में बच्चे हैं, उनका ध्यान रखना, पेट का ध्यान रखना, रिष्टे नाती जो ज़रूरी है, उनको समय देना, काम भी करना, यह सब उसके बारे में है, समाज का भी ध्यान रखना, donations के बारे में, अगर आप सोच रहे हैं, donations करने का, तो कर दीजिए, सोचिए मत जादा, यह उसके बारे में भी है, कुछ लगों के लिए, यहां पर inheritance manifest हो सकती है, पाल वान में भी था यह message, inheritance माने, आपको अपने परिवार से, अपने घरवालों से, कुछ पैसे मिल सकते हैं, जो कि unexpected होंगे, वो उसके वज़ा से, आपको लग्जीरियस चीज़ दें, या कोई vacation पर भी जा सकते हैं, ठीक है, यहां पर कोई है, जो आपकी तरफ बढ़ रहा है, बहुत slow है यह शक्स, इसको समय देना, यह अगर अगर आपके जीवन में, तो spirit कह रही है, कि इसको push मत करो, यह push करोगे, यह डर जाएगा, क्योंकि यह बहुत ही soft spirit है, बहुत ही वो कच्छवा चाप नहीं होते, वो धीर धीर आगे बढ़ना, तो उसकी वज़ा से यह बहुत slow हो सकता है, जल्दी शायद commitment ना दे आपको, लेकिन फीलिंग्स है इस शक्स के पास, उफर हैं कुछ देने के लिए हैं आपको, तो डेफिनिटली यहाँ पर प्यार की मामले में, तो पाल 2 बहुत अच्छा लग रहा है, करियर की बात करते हैं अभी, से आपके ना, आपके पास अच्छे उफर्स हैं, लेकिन जैसे आप खुद सैटिस्फाइड नहीं होते, यह यह वो उर्जब है जब हम सैटिस्फाइड नहीं हैं, हमें लगता है कि नहीं मुझे यह नहीं मुझे यह वो चाहिए, फिर जब वो मिलता है, नहीं मुझे यह नहीं मुझे वो चाहिए, खुद ही blockage इसको create कर रहे हैं, तिकाब नहीं है, मन नहीं टिकता, तो उसके वज़े से stability कहां से आएगी, मन तिका कर कहीं काम नहीं करोगे, तो वो promotion कैसे मेलेगा, तो वो आगे कैसे बढ़ोगे, growth कैसे होगी, तो spirit कह रही है, थोड़ा सा इस आदत पर भी आपको काम करना है ठीक है, यहाँ पर मुझे यह lock है, और यह Pisces की उर्चा है, hidden है, अभी चाबी आपके हाथ में नहीं, अभी ताला बंद है, और वो Pisces की उर्चा hidden energy हो जाती है, तो यहाँ पर definitely कुछ चीज़े हैं, जो आप solutions ठूणने की कोशिश कर रहे हैं, spirit कह रही है, अभी वो समय नहीं है, कि वो चाबी आपको दी जाए, अभी थोड़ा और गाम, अभी थोड़ी और मशक्कत करने की जरूरत है आपको, inner work जैसे कहते हैं, तो यहाँ पर वैसी उर्चा है, आपकी intuition ना, on point जैसे कहते है, मतलब आग लगा दे कोई अपनी intuition से, माने, चीज़ें दिखने लगें, चीज़ें समझ में आने लगें, चीज़ें सुनने लगें आप, spirit को channel करने लगें, तो यह dragonfly उसके बारे में है, तो आने वाले जो आपके दो महीने हैं, खास करके मैं मुझे दो नंबर दिखा रहे हैं, वो तो दो महीने कुछ लोगों के लिए, दो हफते भी हो सकते हैं, लेकिन दो महीने कुछ लोगों के लिए बहुत उत्तम रहेंगे, intuition को समझने में, अपने आप को समझने में, बहुत सारी ऐसे decisions हो सकते हैं, जो कि आपके intuition based हो सकते हैं, इसी वज़े से शायद spirit आपको तयार भी कर रही है, तो बहुत-बहुत मुबारक हो जिनके साथ भी य जिसने बरदाश किया है, जो ढ़ला है, जो पिघला है, जो सकत भी हुआ है, और जिसने सब कुछ विटनिस किया है, तो बहुत strong, कोई यहां पर commitment देगा, तो छोड़ेगा नहीं, मतलब वो निभाएगा, यह तराशा हुआ दिल है जैसे, तो वैसी उर्जा है, या इसे बन जाए, तो वो true love को ही manifest करेगा, वो कार्मिक को, नार्सिस को नहीं कर सकता, तो बहुत-बहुत मुबारख हो यहां पर, यह जिस अंदाज में यह rubber band बैठी है, यह number 8 बन रहा है, लियो का भी है, क्योंकि infinity का sign हो जाता है, number 8 ना, हमें loop के बारे में बताता है, उस loop में चल रही है, abundance की, उसे जारी रखिए, जो आपके actions है, उन्हें जारी रखिए, अगर यह loop चल रही है, stress की, तो इस loop को हमें खोलना होगा, देखना होगा, कि यह loop, यह जो stress है, यह आ कहां से रहा है, शुन्ने होना पड़ेगा, कहानी है, अगर, जो stress को उत्पन कर रही है, तो उ इसके बारे में है, ठीक है, यहां पर लेटर A है, कुछ लोगों के लिए significant, number one हो जाता है, क्योंकि पहला लेटर है, तो लीडर्शिप रोल कुछ लोगों के लिए यहां पर manifest हो रहा है, I don't know क्यों guys, मुझे ऐसी, ऐसी कंपनी जो की water purifiers बनाते है, you know, वो जो swach gel को promote करते है स्वच अभियान भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है, लेकिन कोई ऐसी company है, जो clean पानी जो होता है, वो supply करते हैं चीज़े, या ऐसा कोई machine बनाते है, मुझे ऐसी उर्चा मिल रही है, तो आप में से कुछ लोगों के लिए ऐसी कोई job manifest हो सकती है, ऐसी किसी संस्था के साथ या स्वच अभियान के साथ आप में से कुछ लोग जुड सकते हैं, ठीक है, जैसे मैंने पहले कहा, आपको यहां पर कुछ लोग हैं जो की बुरी नजर भेज रहे हैं, लेकिन शिवजी की उर्जाव आपको protect कर लेगी, destiny, यह कितना सुन्दर चार्म है, मतलब मैं तो, दे बहुत ही बहुत प्यारी उर्जा है, जिसमें आपने healing की है, अब आपका reward time है, तो बहुत positive चार्म है यह, यह clip है, जो हमें कहता है कि अगर आपको किस चीजों को संभालने की जरूरत है, तो वह उर्जा है, बस उसे थोड़ी सी attention देने की जरूरत है, ठीक है, अपने resources का इ बहुत है, यह design लूँ, यह design लूँ, क्योंकि two of swords की उर्जा है, थोड़ा बटा हुआ कर देती है, तो अगर आप material wealth में manifest कर रहे हैं, और उसमें आप सोच विचार कर रहे हैं, तो spirit यह भी कह रहे है कि इतना समय मत लो, चीजों के साथ, इतना attach भी नहीं होना कि उसमें समय विर्थ हो जाए, वो नहीं करना है, जो चीज लेनी है, उसे ले लीजिए, अगर आपको लगता है क्या प्रडी नहीं है, तो थोड़ा सा, आप थोड़ा सा rest भी ले सकते हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है, ठीक है, यह black tourmaline है, यहाँ पर नजर बचाने के बारे में है, I mean black tourmaline, I don't know, मैंने क्यों obsidian कहा, कुछ लगों के लिए obsidian की और उर्जा हो सकती है, tourmaline और obsidian दोनों की, ज़िए, ये यहाँ पर ना किसी की spiritual journey का आर guesses रहा है, या किसी की spiritual journey, वो शुन्य पर आरही है, ना की awakening हो रही है, ascension हो गई, तो यह कुछ लोगों के लिए आरंभ है, कुछ लोगों के लिए ये, उनका अंत है, माने की spiritual journey में आपनी वो ascension को हासिल कर लिया, ठीक है, तो यह तो लोग है लेकिन चावी नहीं है आपके पूरे चाम अगर देखा जाए कहीं पर भी चावी नहीं है तो कुछ सल्यूशन है जो अभी बाकी है कुछ चीज़े हैं जो अभी अभी मैनिफेस्ट नहीं होने का टाइम है यहां पर डिवाइन इंटर्वेंशन जो की लेडी बग्स भी डिवाइन इंटर्वेंशन के बारे में ही बात करती है मैं इंटरो में बता रही थी तो डेफिनिटली आपको यहां पर थोड़ा से धहरी रखने की जरूरत है कुछ लोग म्यूजिक इंडस्ट्री में नाम कमाना चाहते है मुझे ऐसा लग रहा है कि आप कर लेंगे लेकिन वहां तक पहुँचने का माल थोड़ा टेड़ा है आपका उसका सबसे बड़ा रीजन यहां पर नमबर 3 है नमबर 2 और 1 यह भी नमबर 3 तो यहां पर आपके ना बनियाद थोड़ी कच्ची पकी है क्योंकि यह 3 नमबर साथ में निकले हैं यह तो तीन नमबर है लेकिर यहां पर 2 है और 1 दो और 1 को जोड़कर 3 बनता है यह साथ में 3 नहीं है तो यहां पर जो आपकी बनियाद है ना वो थोड़ी मुझे कच्ची लग रही है अगर आप चाहते हैं कि आप मीजिक इंडस्ट्री में अपना नाम बना है तो डेफिनेटली आपको उसी के हिसाब से अपनी बनियाद को मजबूत कीजिए फिर आपकी तरक्की जो है उसे आप मैनिफेस्ट कर सकते हैं यहां पर अगेन ताला है अच्छा आप मैंसे जिन लोगं के घर में ताले पड़े हुए हैं बिना बात के इस्तिमाल में नहीं है डोनेट कर दो यह उसकी भी उर्जा हो सकती है उसकी वज़ा से भी वो सल्यूशन नहीं मैनिफेस्ट हो रहा है वो चीज़ें जिसे आप चाहते हैं वो जीवन में मैनिफेस्ट नहीं हो रही क्योंकि वो इन तालों से आ रही है तो उसे डिनेट कर दीज़ेगा ठीक है यह पैंटिंट है आप मेंसे कुछ लोगं को तौफा मिल सकता है खास करके अपने भाई के तरफ से अगर आप अपने ब्रदर के साथ रिलेशन्शिप को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप उनको भी दे सकते हैं तो यह चार्म उसके बारे में है यहां पर मालक्षमी की वर्जा मतलि यह तो सीधा है मेरे लिए क्योंकर यह बहुत ही ख़ूंबसुरत चामालक्षमी की वर्जा abundance बहुत सारी abundance है यहां पर जो लक मेंटेलिटी में जी भी रहे थे आपका paradigm shift हो रहा है क्योंकि यहां पर ascension की भी उर्जा है तो definitely मा सरस्वती की उर्जा यह wisdom के बारे में higher education के बारे में PhD के बारे में भी संकेत देती है तो आप मेंसे जो लोग कुछ लोगों की मुलाकात उनके true love से करियर के शेत्र में ही हो सकती है जैसे मा लक्षमी आपको जो blessing दे रही है यहां पर धन तो दे ही रही है wisdom तो दे ही रही है लेकिन प्यार क्योंकि इसमें दिल बना हुआ है इस ताले में तो आपको प्यार भी वो manifest करने की आपके जिवन में कोशिश कर रही है ठीक है इसको देख लेते हैं यहां पर है 1, 2, 3 तो लड़ी है जैसे मैंने पहले कहाँ एक लड़ी है प्रोग्रेस है यहां पर आगे बढ़ने के बारे में तो यार रहे है यह पॉजिटिव चेंजिस हैं यहां पर यह क्रास की उर्जा है जो कि मुझे हमेशा ही फ्योनिक्स के बारे में जानकारी देती है फ्योनिक्स माने कि कोई भस्म हुआ और उसी राक्सिक नहीं सेल्फ उत्पन हुई जो कि यहां पर भी यही चल रहा है असेंशन असेंशन है यहां पर स्प्रिच्वल एनरजी अल्रेड़ी यह पाइल बहुत कुछ कर चुका है उसकी वजह से भी यह शायद मैनिफेस्ट हो रही है स्टार की अक्वेरियस कुमः राशी की हीलिंग के बारे में फेम के बारे में सक्सेस के बारे में यह उर्जा है यहां पर जिद्धी पुना छोड़िये आपकी अपकी यह भी कह रहे है यहां पर रोजी है अगेन रोमांस बहुत सारा सेल्फ लव भी कुछ हो सकता है कुछ लोगों के लिए लेकिन प्यार से जुड़ी हुई जो भी चीज जिसे आप मैनिफेस्स करने की कोशिश कर रहे है वो हो रही है आपकी जीवन में लोग ओ माई गॉड यो गाई सच कहरी हूँ मैंने नहीं देखा था यह ना इसके नीचे छुपी हुई थी ऐसे यह की है आपके पास यह तो बहुत ही खुबसुरत बात होगी मुझे लगा आपके नहीं निकली कोई की लेकिन आपके एक दो तीन यह की है आपके पास solution है आपके पास यह पाइल बाजी मार किया सच कह रही हूँ यह कितनी hidden energy है देखो ना मतलब सामने है लेकिन छुपी पड़ी थी इस तितली के निचे यह त्रांस्फोरमेशन की निशानी है तो आपके लिए जो solution है आपके जीवन के जो ताला खुले काना वो आपके ट्रांस्फोरमेशन के साथ ही बदलाव के बाद ही वो जो ताला है वो आपको दिख सकता है तो कुछ लोगों के लिए बहाती खुबसूरत मैसेज प्लांस को बदलिए अपने प्लांस को बदलिए यह वील ओफ फॉर्चुन की भी उर्जा है कुछ लोगों के लिए और अंत में आपके लिए यह है decoration piece जिसे कहते है I don't know यह कहता है जो आपका मन है वो करो जो आपका मन है वो करो पहने का मन है वो बंदिशों में नहीं रहना यह उसके बारे में है ठीक है यहाँ पर nine of pentacle की भी उर्जा है independence, abundance, prosperity बहुत सारा धन मैनिफ्रस करना उसके बारे में और यहां पर last में है हमारे पास यह swan जो कि self expression के बारे में कि हाँ जो मैं हूँ मुझे वही दिखाना है मेरी authentic self को किसी की वज़ा से मुझे खुद को बदलना नहीं है तो यह charm और यह charm दुनों साथ में जाते हैं ठीक है अब आपके लिए थोड़े से वर्ट्स को भी में चैनल करने की कोशिश करती हूँ आपके लिए आपने से कुछ लोगों के लिए जलंधर आइड़नो किसके लिए यह मैसेज है लेकिन जलंधर बहुत सिग्निफिकेंट होने वाला है पंजाब की जो सिटी है जलंधर जहां से मैं भी बिलॉंग करती हूँ तो यहां पर जलंधर कुछ लोगों के लिए सिग्निफिकेंट है इसकी तो बात की ही नहीं हमने इससे क्या नजर आता है मैं आपकी उपर छोड़ती हूँ चलिए यह मैंने रखा है हाथ में इससे आपको क्या समझ में आता है जो भी आपका वो मैसेज है वो परसनल मैसेज है आपका ठीक है तो यह आपका परसनल मैसेज हो गया पाल तो आप मेंसे कुछ लोग कम्प्यूटर डीकोडिंग सीखना चाहते हैं computer decoding, computer engineer बनना चाहते हैं, अगर उसके लिए दाखिला चाहते हैं और आप धन को manifest करने की कोशिश कर रहे हैं, हो जाएगा, spirit कह रही है कि मैं तुम्हें वो help भेज रही हूँ, तो यहाँ पर कुछ लोगों के लिए वो भी संबब हैं, आप में से कुछ लोगों को अपना अपनी स्टमक का ध्यान डखने की ज़रूरत है, आपका स्टमक ठीक नहीं रहता, या फिर आपको चीजे पच्टी नहीं है, या फिर आपको ऐसी डिटी है, या कुछ आपको पेट के इर्द गिर्द है, जो कि ठीक नहीं है, ये रूट चक्रा के बारे में भी जानकारी देती है, कि वो स्टेबिलिटी नहीं है आपका, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा अपने पेट का भी ध्यान डखना है, इसके साथ साथ आप में से कुछ लोगों के लिए साथ समझ में आ रहा है, तो कुछ लोगों के लिए यातरा यहां पर günनिफ्यस्ट हो रही है, यातरा के लिए पर तयार रही है, खास करकर अरोप्लेई, यहां पर अगें, वो स्काइल की ऊर्चा है, आपने से कुछ लगों के लिए हनुमान 40 पढ़ना बहुत जरूर यह monkey spirit है यहाँ पर हनुमान 40 यह monkey mind भी हो सकता है कुछ लगों के लिए Libra की उर्चा मन अगर लगों के लिए अगर नहीं अगर क्म लोगों के लिए होगा कुछ, बहुत सदी हुइ उर्जा है, तो इसके पास Guru Dakhshana पहले में उर्जा है, जो अवर्जा के बाद में पूर्ण विझांundred है, यह तरी ईपर सोल्स की उर्जा है, और आपके बुशने बात किये, यहां के लिए अंत में मैंने से रीड किया है यहां पर, यह कुछ, जस्ट एसकेंड, वाव, आप में से कुछ लोग जो लार्ज साइज में हैं, जो लार्ज साइज के कपड़े पहनते हैं, यहां पर आपके लिए एक संकेत है, यहां पर आपना थोड़ा साइज करें, क्यूंकि आप अगर नहीं करेंगे, तो वो आप एकसल की और बढ़ रहे हैं, अगर आप अपना वेट लूज नहीं करते हैं, तो आपका वेट और बढ़ रहा है, जो कि आपके सेहत के लिए ठीक नहीं है, तो मेक शुर कि आप अपना वेट लूज करने की कोशिश करें, ठीक है, यह बहुत कम लोगों के लिए मैसेज है, अगेन आपकी फ्री विल है, नहीं चाहते हैं, तो मत सभीकार कीजिए, लिकिन यह स्पिरिट की तरफ से कुछ लोगों के लिए मैसेज है, तो यह, यह है अप्शन 2 के लिए रीडिंग खुबसूरा तूर्चा, बहुत ही खुबसूरा तूर्चा, थांकि सौमाच की आपके मज़े से मुझे से रीड करने का मौका मिला, और जो भी आपकी विचार है, आप कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं, यह स्टाइल आपको कैसा लगा है, अगर आप चाहते हैं कि मैं और आपको भी आप अपने विचार रख सकते हैं, मैं डेफिनितल लिए उने कंसीडर करूंगी, और यह मैं इस रीडिंग को खत्म करती हूं, और अब मैं चलती हूं ऑप्शन 3 के लिए, हाई, ऑप्शन 3 स्वागत है, आपको आपकी रीडिंग में तो जिन्हों ने भी हील ले से मेसेजिस हैं, ठीक है, तो सबसे पहरे मैं सारा ले लूँगी, फिर ही मैं आपको मेसेजिस दूँगी, थांक यू वाव, बहुत सारे, बहुत सारे चलिए जी, देख लेते हैं, तुम कहां जा रहे हो, जी, commitment भागी जा रही है आपकी, commitment आना चाहती है, लेकिन शायद आप भाग रहे हैं, आप जैसे कह रहे हैं कि मैं अभी रडी नहीं हूं, तो यह भागती जा रही है, तो commitment, चलिए देखते हैं, thank you, thank you very much, oh oh oh, two taalai, two chaabia है यहां, number 11, कुछ लोगों का life path हो सकता है, number, master number 11, shark, खोज, angels, baby elephant, oh very interesting leap of faith, leap of faith, यहां पर ना जैसे इश्वर परिक्षा ले रहा है आपकी, कि आपका इश्वर पर कितना, white light पर कितना भरोसा है, तो यहां पर leap of faith, आपकी परिक्षा ली जा सकती है, आने वाले समय में, very interesting, um, तो हार, angels' की ओज़ा, very nice, इसमें से कुछ शाम्स मेरे ख्याल से पाल 2 में थे, तो शायद आपको पाल 2 लेखना चाहिए, बहुत खूबसूरत था, यकीन मानिये, बहुत खूबसूरत था, यकीन मानिये, बहुत खूबसूरत था, thank you, thank you, thank you very much, यह पाल है, कान खीज रही है, जैसे स्पिरिट आपकी, यह है, वो, कान बात नहीं मानते, मेरी, इतने बार कह दिया, वो कान मरोड रही है, जैसे स्पिरिट, तो यहाँ पर देखते हैं, कि आपके लिए, टेरो कार्स में से क्या निकलता है, thank you very much, option 3, चलिए, thank you, यहाँ परे 3 of pentacles, 8 of swords, yes, definitely, यह यह तियार रही है, pile 3, आपके बहुत कान खीजने वाली है, spirit, इस reading के माधियम से, 5 of swords, oh, strength, thank you, thank you, oh, बहुत कम निकले आपके लिए, चलिए देखते हैं, W, another W, win-win situation है यहाँ पर, Libra की उर्जा, win-win situation, यह रास्ते चले जाओ, वह रास्ते चले जाओ, सफलता है, win-win situation, M, X, maximum कुछ लोगों के लिए यह वर्ड significant हो सकता है, Z, K, J, K, and N, होड़ी से और लोंगी मैं आपके लिए, फिर से दो निकले हैं, मेरे खाल से यह निकलना नहीं चाहते, E, O and E, very interesting, so option 3, जैसे मैं आपको पहले कहा की, यहाँ पर, spirit आपकी कान खीचने की कोशिश कर रही है, सबसे पहले जो मुझे चैनल हो रहे हैं, नहां पर किसी को fertility की दिक्कत है, आप मा नहीं बन पा रही है शायद, या फिर कुछ लोगों के लिए यह कुछ आइडियास हैं, जिसे आप जनम नहीं दे पाते हैं, सोचते हैं लेकिन वह हो नहीं पा रहा, और उसका सबसे बड़ा spirit मुझे जो reason दिखा रही है, वो है आपकी feminine side को healing की जरूरत है, आपकी feminine side बिलकुल तित्तर-बित्तर है, मानि उसके उपर इतने वार किये गए जो अतीत में, जो उसकी दिल को चनली किया गया, उसकी healing नहीं हुई, इसकी वज़ा से ना तो वो कोख खिल पा रही है, ना ही वो बच्चा आपकी गोद में आ पा रहा है, ना ही वो जो ideas है, जिससे आप create करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको भी जनम नहीं दे पा रहे हैं, और again यह सिर्फ लड़कियों के लिए message नहीं है, आइडियास वाला, क्योंकि feminine side और masculine side हम सभी में होती हैं, तो आप जो भी इस message को देख रहे हैं, आपकी जो feminine side है, उसकी ना जिससे किसी ने धज़ियां उड़ाई हैं अतीत में, और आपने उसकी healing नहीं की, और उसकी वज़ा से आप खुद का ही, जैसे ना खुद के लिए बहुत ही दर्द को उतपन कर रहे हैं, तो make sure कि आप उसकी healing करें, उसकी healing करने के लिए क्या होगा यहां पर, जो भी वो दर्द जिस भी शक्स ने आपको दिया हैं, देखना है कि वो जो दर्द मिला आपको, उससे कैसे भाव उतपन हुए, डर उतपन हुआ, anxiety उतपन हुए, वो जो भी भाव उतपन हुए है ना, उन भावों को आपको heal करना है, जैसे अगर आपके अंदर anxiety उतपन हुए, anxiety को heal करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, हविस्किस जो flower होता है, उसका इस्तिमाल कर सकते हैं, essential oils का इस्तिमाल कर सकते हैं, प्रणायम बहुत अच्छा रहता है, anxiety के लिए, तो वो यह सब कीजिए, डर उतपन हुआ है, तो ऐसे काम करने शुरू की जिसमें daring है, जिसमें आपकी हिम्मत को आप लगा सकें, तो उसको भी ऐसे heal कर सकते हैं आप, तो ऐसे कोई भी अगर कोई भाव है, तो उसी के ध्यान में रखते हुए, आपको कुछ actions लेने हैं, क्योंकि वो feminine side ना, बहुत चलनी है यहां पर किसी की, मतलब इतनी feminine, जैसे किसी ने इतने घंजर वार किये जैसे किसी के उपर ना, और उसके healing नहीं हुई है, और वो fatality में issue, सब कुछ उसकी वजह से ही है, ठीक है, यहां पर मैं आपको दूसरा message यह भी देना चाहूंगी, अपने अस्तित्व पर शक करना बंद करो, Pile 3 अपने अस्तित्व पर शक करना बंद करो, आपको क्यों लगता है, कि आपकी existence किसी पर नरभर है, क्यों हो? क्यों हो किसी की उपर नरभर? और वो भी ऐसे शक्स के उपर, जो आपकी अस्तित्व को पूचता नहीं है, मानता नहीं है, जो आपको समय समय पर आपकी spirit को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, अगर आप ऐसे शक्स की और देख रहे हो, कि हाँ मेरे अस्तित्व को मानो, मेरे अस्तित्व को पूचो, वो तो करेगा नहीं, तो आपकी तो गरती है, कि ऐसे शक्स से क्यों आपको acceptance चाहिए, खुद को accept करो, खुद को खुद की चेतना के साथ जुड़ो, खुद पर काम करो, I'm really sorry, लेकिन ये पूरा पाल ना बहुत spirit कान कीज़ेगी, अगर नहीं मन हैं मत देखो, मैं सच कह रहे हूँ, क्योंकि इसमें वैसे ही messages भरे हुए है, से यहां परनाप की परिक्षा भी है, पाल 3, यह परिक्षा है आपकी, यह leap of faith और यह peace sign, जैसे एश्वर कह रहा है कि हाँ, मेरे बच्चे तुने मुझसे तो बहुत प्रशन किये, मुझसे तो बहुत कुछ मांगा, तो यहां पर टावर और Ace of Wands की उर्जा है, अपने हिसाब से इस चीज को देखेगा, Ace of Wands बहुत अनेक्सपेटड न्यू बिगिनिंग होती है, मानने की, मानने जी आप रडी नहीं है शादी के लिए, लेकिन शादी का प्रस्ताव अगर आपकी शादी होगी, मतलब एक धारण के तोर पर कह रही हो, तो ऐसी ऐसी उर्जा है यहां पर, Unexpected, से यहां पर हीलिंग है, लेकिन यहां पर यह देखो ना, यह क्या है, Seahorse, यह कहता है मैंने नहीं होना हील, चाहे जितना मर्जी जोर लगा लो, इश्वर है कि इश्वर कह रहा है, मेरे बच्चे हील हो जा, मेरे बच्चे आगे बाद अब तरी प्रगति का समय है, अब ती हार, अब है celebration का समय है, लेकिन यह कि ना मैं क्यों हूँ, मैं हील क्यों हो am I design consort , मतलब यह बहुत जद्दी औरजा होती है, अगर आपको पता हो सी होर्स के बारे में बहुत जिदी सुवभाव होता है इसका तो ये क्यों है स्पिरिट जिसे आपसे पूछ रही है लेडी बग की ये क्यों कर रहे हो ऐसा ये समझतारी है या फिर मुर्खता है खुद जज़ करो अपने आपको बतले ये प्रशन है स्पिरिट आप cephe आपसे पूछ रही है आपको क्यों कर रहे हो थैं फिरिध को इचासत में ही दे रहे हो हीन होने की ये वो भी लोग हो सकते हैं जो अपसर ये कहते हैं कि क्यों करो माफ जैसे अगर आपसे कोई कहे कि forgive कर दीजिए क्योंकि forgiveness से आपका भी भला होगा लेकिन आपके मन में ये प्रशन है क्यों करूँ माफ मैं क्यों करूँ उसने मुझे दर्द दिया तो मैं क्यों माफ करूँ अगर इसी loop में रहोगे ना माफ कीजिए का आपका वो जो खंजर है ना वो पहला वार तो आप खुद पर खुद ही कर रहे हो तो पहला दुश्मन तो आप खुद के खुद ही हो गए अगर आप ये कह रहे हो कि मैं क्यों करूँ माफ माफ इसलिए नहीं करना कि कुछ बड़ा बनना है हमें नहीं माफ इसलिए कि हमें peace create करनी है उस निजारे के साथ कब तक उसका भार्ट होगे कब तक उसका भार्ट होगे खुद से प्रशन करो ठीक है तो यहाँ पर यह उसके बारे में हैं stillness, meditation यही बचा सकती है पाल 3 को यह बहुत बड़ा तांडव है इस पाल में इसको सिर्फ meditation बचा सकती है इसको करो मैंने कहा ना commitment है true love है, soulmate आना चाहता है twin flame separation में है तो reconciliation करना चाहता है, union होना ही चाहती है लेकिन यह भाग रहा था यह देखना ना ऐसे भाग रहा था यह तो यह क्यों नहीं हो रहा क्योंकि healing नहीं होने दे रहे हो, blockages create किये हुए हो चाहते ही नहीं हो आप ही नहीं चाहते हो कि यह चीज आये तो फिर वो क्यों आये आपके जीवन में spirit रही है तो थोड़ा सा समझो थोड़ा सा अपना दिमाग खोलो Pile 3 अतीद के घाओ 5 of swords कब तक यह कहानी चलेगी मुझे नहीं पता क्यों लोग इसको जारी रखते हैं इस loop से क्यों नहीं बहार निकलते हैं यह भी loop के बारे में है हाना कि मैंने Pile 2 में भी बात कही थी यह infinity का sign लूप के बारे में तो अतीद में जीना है तो फिर अतीद वाले ही experiences को manifest करोगे अगर कुछ बहतर चाहिए तो present moment से जुणना होगा जो कि stillness आपको कह रही है कुछ लोगों के लिए detox है कुछ लोगों के लिए emotional detox है कुछ लोगों के लिए mental detox है कुछ लोगों के लिए शारीरिक तोर पर भी अपनी खुराक का detox करना तो यह उसके बारे में है, सी यहाँ पर यह sparrow है, sparrow जो कि मेरे ख्याल से मस्सूमियत के बारे में हमें जान करे जती है, मैं इंट्रो में भी बता रही थी, सी आपको खुद करना होगा, कोई कुछ नी करने वाला, पाल थरी, कोई यहाँ पर राजकुमार नहीं आने वाला घोडे पर, और आपको रेस्क्यू करने वाला, खुद के रेस्क्यू आपको खुद ही करना पड़ेगा, यह सीधी गाइदन्स है यहाँ पर, जाग चाओ अभी भी समय है, अभी भी समय है, पता नहीं एक इसके लिए मैसेज है, क्यों इतनी रिजिड आपकी एनरजी है, इंजल्स प्रोटेक्टिंग यहाँ पर दो इंजल्स है, आपको एंजल नंबर बहुत नजर आती होंगे, कि लोगों को लगता है, कि एंजल्स नंबर नजर आना माने की पता नहीं कितनी बड़ी ब्लेसिंग, औरे वो वार्निंग भी तो हो सकती है, कि हाँ जाग नहीं रहे हो, कितनी बार हम तुमें वो बत्ती दिखाएं कि जाग जाओ, तो कुछ लोगों के लिए ये वार्निंग है कि जाग जाओ, तो ये एंजल्स आपको बार बार इसलिए शायद संकेत दे रहे हैं, ये शार्क जो कि खोज पर निकली है, ये किस खोज पर निकली है, इनर सेल्फ की खोज पर, ये दुनिया को समझने की खोज पर, इश्वर को समझना है, हुआ अम आए, हुआ यू, कुछ भी, तो यहाँ पर खोज जरूरी है, यहाँ पर खोजना जरूरी है, यहाँ पर मैंने नमबर 11 का आपको मैसिज दिया था, क्योंकि दो चाबियां है, सल्यूशन है, हीलिंग है, आर्केंजल माइकल, जो कि आर्केंजल के एक लीडर भी माने जाते हैं, तो आर्केंजल माइकल की उर्जा के साथ काम करना, आपके लिए बहुए सिगनिफिकेंट हो सकता है, नमबर 11, जैसे सूल मेट्स की उर्जा, दोने हों ही एक दूसरे को सूल लेवल पर डेकर गनाइज कर रहे हैं, यह है और यहां पर यह बेबी एलिफेंट, तो जैसे दो लोग जो सूल मेट्स हैं, आगे एक बच्चे को जनम दे रहे हैं, तो यहां पर ना, जो फिटलिटी का मैंने आपको मैसेज दिया, आपके लिए बच्चा है, आपके लिए बच्चा है मेरी जान, जो लोग कोई आइडिया को भी मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, आपके अंदर वो काबलेत भी है, लेकिन आपको क्या करना होगा, आपको हीलिंग करना है, जो कि स्टार्स की उर्जा हीलिंग के बारे में है, कुछ लोगों के लिए हीलिंग अपने सोल मेट के साथ मिलकर करना है, तो अगर आपको लगता है कि नो, मुझे प्यार नहीं चाहिए, प्रियार आ रहा है, commitment आ रहे है, और आपके उन्नी मुझे नहीं चाहिए, ये शक्स भी आपकी healing में मदद कर सकता है, ठीक है, Christmas की उर्जा और लेटर के, कुछ लोगों के लिए Christmas significant हो सकता है, मुझे पतंग के से काइट समझ में आया, तो खुली पतंग ये नो, वो पतंग के आपका आने वाले कुछ months, ये आपकी पूरी healing का है, और वो इस साल के अंत तक उसका आपको असर देखने को मिल सकता है, तो वो celebration की उर्जा, जो कि यहां पर भी है तियोहार, दिवाली और Christmas का तियोहार कुछ लगों के लिए significant है, आपकी कोई यातरा संभव हो सकती है, intuition, intuition स सकती है, कि हा मैं एक इतना का क्यों सोच रहा हूं, कुछ अलग भी तो सोच सकता हूं, हर रोज एक ही ख्याल के साथ जाकता हूं, उसके साथ सोच आता हूं, क्या मतलब है उसका, थोड़ा सा उसमें बदलाव लेकर आओ, ठीक है, यहां पर clover है, और यह यह crown, तकदीर कारे में होता है, लेकिन कर क्या रहे हो, कर क्या रहे हो, option 3, मुझे तो समझ भी नहीं आरा, क्यों ऐसा करते हो, यहां पर वाओ भी बन रहा है, आप में से कुछ लोग जैसे इतनी बड़ी transformation से गुजर सकते हैं इन आने वाले महीनों में, जहां पर हैरान कर देना किसी को, कि यहां मैंने यह कर दिखाया, यह असंभफ था, मैं गिर गया था, उठने की गुंजाइश नहीं थी, लेकिन मैंने कर दिखाया, तो वाओ, वो कॉम्प्लिमेंट है, अपनी तरफ आकरशित करना, तो कुछ लोग उनके लिए वो है, पैरिस की उर्जा है, और सिक्स ऑफ करने के लिए किसी शक्स के साथ ट्रावल करना, यहां पर रेड़ फ्लैक्स भी है, और यह फोर अफ कप्स, बोरियत, लेजी, प्रोकास्टिनेशन, आलस में जीना, और यह खत्रे का साइन, कि आप उसकी वजह से बहुत सारी लाक, बहुत सारी नाकाम्याभी जो होती है, उ तो यहां पर आपको, यहां पर ना अगर कोई गलती कर भी रहे हो, सीखने के दुरान, मतलब अभियास के दुरान कोई गलती हो भी रहे, तो क्या हो गया, अभियास के दुरान हो रही है, जब फाइनल परिक्षा होगी, उससे अच्छा है कि अभियास के दुरान आपकी गल जाता है, उनने की कोशिश करता है, फिर गिल जाता है, लेकिन यह उसकी प्रैक्टिस है, यही उसका अभियास है, एक दिन वो उड़ेगा, तो उस मानसिक्ता के साथ आगे बढ़ो जीपन में, यहाँ पर भी again messages हैं, आप में से कुछ लोगों के लिए, क्यूंकि इस इंजल के हाथ में कुछ लेटर की तरह पकड़ा हुआ है, तो संकीत spirit की तरह से new friendship है कुछ लोगों के लिए, तो यह नया संदेश, नया दोस्त भी हो सकता है, new friendship, letter J हो सकता है शक्स का, इसके नाम में हो सकता है, ठीक है, यहाँ पर number 4 और number 2, number 2 होता है हमारे जगल करना, क्योंकि यह green color का है, तो two of pentacle की उर्चा, तो जगल करना चीज़ों को, जहाँ पर हम समझ रहे हैं, कि हाँ मेरे पास काम है, मेरी responsibility है, और उस मुझे balance करे करना है, फोर, फोर जो है number, यह आपके family के बारे में की काम को भी balance करना है, और परिवार को भी समय देना है, ऐसी मान सकता है, यह बहुत जरूरी होती है, उन लोगों के लिए, जिनका खुद का business है, खुद का का काम करना चाहते है, तो यह बहुत जरूरी होता है routine, queen of pentacle, करियर में नए शुरुवात, और बहुत ही magical हो सकती है, कोई ऐसा काम जो कि आप करना चाहते हैं, जैसे आप हमेशा से करना चाहते थे, तो ऐसे करियर में कोई नए शुरुवात हो सकती है, कम से कम आने वाले 5 महिनों में, यह मुझे manifest होती होई नजर आ रही है, ठीक है, यह जो है ना, जैसे कुछ है, unwanted है, कोई घास है, जैसे काटने की जरूरत है, कोई धोल जम गई है, बर्फ जम गई है, तो उसे साफ करने की जरूरत है, जितना आप करते जाएंगे यही लिंग को, उतनी ही आप ऐसी opportunities को attract करते जाएंगे, यहाँ पर फाइफ ऑफ वांस, इस्तिमाल कर रहे हैं, उनको थोड़ा कम करने की जरूरत है, और कुछ लोगों के लिए हैं, जो लोग कुछ बुरे हैं, जो आपको सिर्फ तोड़ने के लिए अपनी शब्तों का इस्तिमाल करते हैं, तो उनकी आवास को नहीं सुनना, स्पिरिट कह रही हैं, उनकी आवास को नहीं सुना, वो खुद गिरे हुए हैं, खुद तूटे हुए हैं, इसलिए वो आपको भी तोड़ना चाहते हैं, तो उनकी आवाज को नहीं सुना, ठीक है, वो काबलियत है आपके अंदर, हर्मिट कार्ड की उर्जा, सेल्फ डिस्कावरी, खुद को समझो, खुद को जानो, खुद पर काम करो, खुद पर उर्जा लगाओ, अभी है बिखरी हुई, अभी दूसरों पर लगी हुई है थोड़ा सा बचो इससे पालतरी मनी बैग है यहां पर जो कि हमें कहता है कि नाइन ओफ पेंटिकल की उर्जा और जिस अंदास में ये चाबियां मेरा ध्यान एक्तम से इसके उपर गया जिस अंदास में ये चाबियां जैसे वो एट्रेक्ट नहीं वो बच्चीरी होते है वो जैसे वो हाथ में लोहे कुछ पकड़कर वो ऐसे देखते हैं कहां पर स्पिरिट है वो मुवी से ऐसा कोई सीन मुझे मुवी नहीं याद वो तो यहां पर जैसे कोई इस चाबियां से वो बैग को वो मनी बैग को अट्रेक्ट करने की कोशिश कर रहा है कुछ लोगों के लिए ये मनी जार बनाना भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये आप अच्छल मी कर रहे हैं मनी को मैनिफेस्ट कर रहे हैं बड़े इस तरह पर ये क्योंकि मनी बैग बड़ा है तो यहां पर मनी बैग जैसे कोई मनी को मैनिफेस्ट कर रहा है वो हो रही है क्योंकि 11 मैनिफेस्टिशन का नमबर होता है Master number है तो यह हो जाएगी जो करने की कोशिश कर रहे हो Easter I think Easter April में है तो April का महीना कुछ लोगों के लिए significant हो सकता है कोई wish है आपकी जो आपने December में मांगी थी वो इस साल जो April है उसमें पूरी हो सकती है यहां पर आप में से कुछ लोगों ने अपने पैट को लूज किया है I'm very sorry आपके इस नुकसान के लिए लेकिन आपका पैट जहां पर भी है दुनिया में भी है वो कह रहा है कि वो खुश है और वो चाहता है कि आप ही खुश रहे उसकी मेमरी में अगर आपको लॉक इड़ाना चाहते हैं यह रिष्टे आपको सर्व करेंगे आपकी ग्रोथ में आपकी मदद करेंगे ठीक है तो थ्री ओफ पैंटिकल से यहां पर थ्री ओफ पैंटिकल हमें क्या कहता है कर्म करो अपनी आइडियास को प्रस्तुत करो पीछे छुपके मत रहो अब सामने दिखने का समय है यह स्टेज पर है यह अपनी काबलियत अपनी स्किल्स को दिखा रहा है उसका परदशन कर रहा है शो आफ नहीं है यह कर रहा है यह बता रहा है कि मेरी यह काबलियत है इंट्रव्यू में है अगर तो आपका रजमियत अगर अच्छा हो कि हा मैं यह कर सकता हूँ, यह कर सकता हूँ, तो जॉप मिलेगी, यह उसकी तरफ भी इशारा हो सकता है, तो यहाँ पर अपना प्रदशन की जो स्किल्स आपकी अंदर है, उसे दबा कर मत रहें, अब उसका उजागर होने का समय ह ठीक है, यहाँ पर बेबी आवल है, अगेन, यहाँ पर बेबी आवल, आपके दो निकले हैं, बेबी आवल मेरे लिए हमेशा सीखने सिखाने की पेजिस की उर्जा होते हैं, और यह पाल 2 में भी था, जो कि हमें कहता है फ्योनिक्स की उर्जा, सीखना पड़ेगा यहाँ पाल 3 को बहुत कुछ, फ्योनिक्स की उर्जा, गिर के तो क्या फिर उसी राख से उत्पन होना, यहाँ नई सेल्फ का, नई सेल्फ अमर्ज होना, यहाँ पर कुछ लोगों के लिए सब स्पोर्स खेलना, खासकर के रैकेट के साथ खेलना, वह बहुत अच्छा रहेगा हवा में, स्पेस में रहना, स्पेस के कॉन्टेक्ट में रहना, तो वह सिग्निफिकेंट रह सकता है, ठीक है, अब आपके लिए कुछ चैनल करने की कोशिश करते हैं, मैसेज़ को, वर्ड से, सी, यहाँ पर मुझे जग दिखा रहे हैं, वो जग, वो कह रहे हैं कि आप अपने आप के साथ भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, जग आदा खाली देखते हैं, या आदा भरा हुआ देखते हैं, यह परस्पेक्टिव है मेरी चान, यह परस्पेक्टिव है, जहाँ पर मु और फिर देखो कि क्या समझ में आता है, ठीक है, ऐसी आपको अपना IQ भी बढ़ाने की जरूरत है, यह थोड़ा सा, उसके बारे में भी इशारा करता है, कि आपका IQ थोड़ा शायद कमजोर है, थोड़ी सी और knowledge आपको ग्रहन करने की जरूरत है, यह उसके बारे में भी है, ठ सुझा के साथ काम करने की जरूरत है, और वो मुझे कह रहे हैं कि आपको जैसे किताबे पढ़ने की जरूरत है, अनिमल्स के बारे में, उसी के दुरान आप अपने spirit animal को पहचान सकते हैं, तो कोई भी ऐसी किताब जिसमें animals का जिक्र हो, ecology का, environment का जिक्र हो, उसे read कीजिए, उसके दुरान ही आपको अपने spirit animal की जानकारे मिल सकती हैं, ठीक हैं, मैन काइंड है, यहां पर शब्द कुछ लोगों के लिए, मैन काइंड, इंसानियत, भला करना, service में, लेकिन तो बी आनिस, यह पाइल है नहीं अभी तयार, उस service के लिए, अभी इस पाइल को खुद service क काम करने की जलूरत है, तो आपको जैसे बड़े काम के लिए रड़ी किया जा रहा है, लेकिन वो कह रहे हैं कि फिलहार खुद पर काम करो, आप service में जा सकते हैं, आने वाले समय में लेकिन अभी खुद के उपर काम करने का समय है, ठीक है, अगी मैं कहूंगी आपके लिए सोल में टूर्चा बहुत सिग्निफिकेंट है, कोई शक्स है जो आपको commitment देना चाहता है, लेकिन भाग रहे हैं, लेकिन यही शक्स है जो आपका अधार करेगा, आपकी growth में आपकी मदद करेगा, यह बहुत spiritual हो सकता है शक्स, ठीक है, यहां पर यह tree of life ही है, और हां कि मैं में पिंजरे में, क्या जरूरत है उस पिंजरे में जीने की, आजाद हो सकते हो, कोई है तो नहीं बंतन यहां पर, कोई पिंजरा तो है निए, यह जो खुला पिंजरा है, उसमें से आजाद हो सकते हो, तो easy है आपके लिए, यहां पर मंदिर, मस्जिद, गुर्दवारे, जिस भी रूप में आप इश्वर को याद करते हैं, उसकी भी चाप है, तो प्राथना कीजिए, थोड़ा सा अपने संसकारों के साथ जुड़ी, अगर भूल गए हो रूटीन का काम करना तो उसको दुबारा कीजिए, यहाँ पर फोड़ी सी रिलीजन की भी ऊचा है, ठीक है, तो यहाँ यह कुछ मैसेजिस हैं, उप्स, अगेन, थोड़ा सा मैं भूल गई अगेन, याद दिला दिया लेकिन यहाँ पर टोकन, टोकन ओफ लव, तयार रही है, कुछ लोगों के लिए हैं यहाँ पर कमिट्मेंट, आप रिजस्ट करेंगे भी तो लेकिन वह हो जाएगा, मतलम आपसे रोक नहीं पाएंगे, और यहाँ पर प्रेग्नेंसी, जो रुका हुआ है ना, आपका जो तकलीफ है आपकी फर्टलिटी के, क्यूं लेटर सिग्निफिकेंट हो सकता है, यह क्यूं भी हो सकता है, यह नो वाई, यसे हम चैते हैं क्यूं, तो यह कुछ लोगों के लिए वह हो सकता है, यह यह है पाल 3 के लिए, I know, चैसे कान कीचे हैं परितने, लेकिन यह ज़रूरी है आपके लिए, अगर आभी तक आपने देखी है यह पूरी रीडिंग, जिन्होंने यह पूरी रीडिंग भी देखी है न, प्लीज कॉमेंट करना, मैं देखना चाहूंगे कितने लोगों ने यह देखा है, क्यूंकि इसे देखने के लिए भी जग्रा चाहिए, अच्छ हैês, सेडो सेलf,जह जो पूरी हैंए जहां पर उनकी इगो को फले फूले, जहांपर उनकी इतने अच्छ हैं आप यह करहें यह दो आपको और यह मैसेज हैं वह जाहिए तो बहुत कम लोगों ने मेरे खिया इसे लिडिंग कहँं होगी, इसमें एड करने का सोच रही हूँ, तो यह, मुझे ज़रूर जानकारी दीचियेगा, और अब मैं इस रीडिंग को खत्म करती हूँ, इस उमीद के साथ, कि आप सब लग खुश रहेंगे, सुखी रहेंगे, स्वस्त रहेंगे, और मैं बहुत जल्द मिलूँगी आपका, आपकी नेक्स रीडिंग में तब तक के लिए, बाई-बाई!